हैलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आरे ट्यूब चैनल नेशर एड़ वाईजर स्वागत है आप सभी का दोस्तों वीडियो में जो पौदा आपको दिखाई दे रहा हैं इसे बेसरम, बेहया या थेथर के नाम से जानते हैं यह प्राया ताला, पोकर, नदी और अन्य जल्ल सुरोदों के पास किनारे पर पाया जाता है यह कठीन से कठीन प्रस्चितियों में भी जिन्दा रह सकता है इसलिए इसे बेहया कहते हैं इसके फूल हलके गुलावी रंग के होते हैं जैसा कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है इसके फूल गुलाव जैसे रंग के होते हैं इसलिए इसे गुलाबसी भी कहते हैं इस पौधे के बहुत सारे औसदी गुड़ हैं और या बेहत काम का पौधा है गाउं के लोग इसे बाड बनाने में और जलाने में इसका प्रियोग करते हैं इसका उपयोग जैविक किटनासक के रूप में भी किया जाता है कई ग्रमीर छेत्रों में इसकी पत्तियों को नीम की पत्तियों के साथ और धतूरे के साथ एक साथ उबाल कर उन्हें आपस में खेत में छिड़काओ करने के काम आता है ऐसा करने से फसल की रोग प्रतिरोदक चमता बढ़ती है यह दाद, खाज और खुजली में बेहदी उपियोगी है इसके लिए बेसरम के फूल को तोड़ ले और इसके डंठल से जो गाढ़ा दूद निकलता है इसको वहाँ पे लगाना है जहाँ पे दाद, खाद या खुजली हुई है ऐसे अस्तन पर लगाने से एक दिन के अंदर अंदर काफी सुधार मिलेगा आपको जो इसकी पतियां होती है इस पतियों को तोड़ने पे जो दूद निकलता है तो अगर सरीर में कहीं चोट लग जाए तो वहाँ पे ये दूद लगाने से घाओ जल्दी भर जाता है इस पौधे को इंगलिस में मार्निंग गलोरी कहते है पीलिया के मरीजों को इस पौधे का रस गन्य के जूस के साथ मिलाकर पीने से पीलिया रोग में जल्दी चुटकारा मिलता है या पौधा पेट में पानी भरने की समस्या या सरीर के किसी भी यंग में पानी बरने की समस्या में राम बाड औस दी बानी जाती है इसके लिए आपको एक चम्मच इसका तेल और चुटकी बर सेधा नमक को एक ग्लास गुन्गुने पानी में डाल कर रोज सुब़ पीना पड़ता है ऐसा करने से समस्या से जल्द ही चुटकारा मिल जाता है मुँ में चाले होने पर आप बेहया के कुमल डंठल को चबा सकते हैं ऐसा करने से मुँ के चालो में तुरंत ही रात मिलता है बवासीर को ठेक करने में भी यह एक खास आउसदी है इसके जड को सेधा नमक के साथ बारीक पीस कर चुण बना ले और रोज सुबा चुटकी भर इनका मिसरण दही के साथ खाने से बवासीर का घाओ जल्दी भरता है और बवासीर को जड से मिटाने में सायक होता है पूरुसूं और महिलाओं दोनों को अंदुरूनी गुप्त बिमारी नपुन सकता धातु रोग, विर्य कमजोरी, सुकुराणियों के गरवड़ी और निसंतान कलंग को दूर करने में इस पौधे का बहुत ही उप्योग किया जाता है यदि किसी पेसेंट को वात रोग की समस्या है तो ब्यहया के पत्तियों को गरम करकर लपेटने से पीड़ा कम होती है दी बूटी की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकान जरू प्रेस कर लें ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट मिलता रहे साथ ही साथ चैनल को सस्क्राइब करें और वीडियो को सेयर करें थैंक यू पर वाचिं वीडियो गाई बहुत बहुत धन्यमाद थैंक यू वेरी मच्छ